आज हम बात करेंगे कि मौल पर एक सुरक्षा कर्मी को किस तरह कस्टमर से बात करना चाहिए सबसे पहले जब कोई कस्टमर आता है तो उन्हें अविवादन करें और उनके सामान की जाच करें जैसे बैग, बर्स, हित्यादी को बैग स्कनर के द्वारा जाच हैं ताकि कोई आपति जनक वस्तु अंदर न जाए जैसे चाकू, सीजर, बंदू, गन एवं कोई विश्वोटक, पदार्ज, इत्यादी ग्राहक को हर संबव मदद करने का प्रियास करें और असब विभासा का प्रियोग ना करें सब विभासा वे मुश्कान के साथ आगुंत को अयवादन करें यदि किसी कस्टमर के पास कोई ऐसा सामान हो जिसे अंदर ले जाना निसेद हो तो आप उसे अपने पास बाहर सुरक्षित रखवा सकते हैं ताकि बाहर जाते हुए वे अपना सामान वापिस ले जाए अब बात करने करते हैं कि एक सुरक्षाकर्मी के मौल में क्या कार्ण होते हैं आपको बतादैं कि एक सुरक्षाकर्मी के तीन काम होते हैं जो कि सुरक्षाकर्मी को आने ही चाहिए आप जिस लोकेशन में या जिस सस्ता में जॉब कर रहे हैं उसकी पूरी जानकारी बहुत आउश्यक है जानकारी आपको आनी चाहिए आप मौल के बारे में बेसिक जानकारी समझ चुके होंगे धान्यवाद